ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे।
प्राचीन हिंदू मंत्र शास्त्र में ऐसी कई साधनाओं का वर्णन किया गया है, जिसका प्रयोग करने से साधक को दिव्य, मायावी और अलौकिक सिद्धियाँ प्राप्त होती है। इस वीडियो में मैंने एक ऐसे ही गुप्त मंत्र साधना के बारे में बताया है, जिसका प्रयोग करने से साधक को कपोत सिद्धि प्राप्त होती है। कपोत एक संस्कृत शब्द है, जिसका हिंदी अर्थ कबूतर ऐसा होता है। इस दुर्लभ मंत्र साधना से साधक को कबूतर द्वारा की गई आवाज़ सक्षम में आती है और वह उनसे बातचीत करने में सक्षम बन जाता है। इस साधना से साधक को भूत, वर्तमान और भविष्य का ज्ञान पाने की अलौकिक शक्ति प्राप्त होती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। इस मंत्र साधना की शुरुआत किसी भी दिन साधक कर सकता है। साधक यह मंत्र घर पर या किसी भी एकांत स्थान या काली माता के मंदिर में बैठकर कर सकता है। साधक को काली माता की पूजा करनी है और उनका आशीर्वाद लेना है और फिर आगे बताए हुए सिर्फ तीन शब्दों के मंत्र का कम से कम दिनों में पचास हजार बार जाप करना है। मंत्र जाप के लिए दिशा, आसन, माला इत्यादि का बंधन नहीं है। साधक काली माता की तस्वीर अपने सामने रखकर आंख बंद करके उनका स्मरण करके मानसिक रूप से कर सकता है और ऐसी कल्पना कर सकता है कि माता उसके चारों ओर मौजूद है। इस मानसिक पूजा को उसने दो तीन मिनट के लिए करना है और फिर माता का आशीर्वाद पाने के लिए एक छोटी सी प्रार्थना बोलनी है और फिर मंत्र जाप शुरू करना है। मंत्र सिद्ध होने के बाद अगर साधक भूत, भविष्य और वर्तमान जानना चाहता है तो उसे कबूतर की बीट यानी विष्ठा में पानी की कुछ बूंदें मिलाकर उसकी पेस्ट बनानी है और फिर उस पेस्ट का तिलक अपने माथे पर लगाना है। ऐसा करने से उसे यह गुप्त ज्ञान प्राप्त होता है। इस वीडियो के अंग्रेजी आर्टिकल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है।
अब मैं आपको मंत्र सुना रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है। ओम कौबेर हूम, ओम कौबेर हूम, ओम कौबेर हूम, ओम कौबेर हूम, ओम कौबेर हूम। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।